हेलो फ्रेंड, मेरा नाम अजय सिसोदिया है और दोस्तों इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, लास्ट वीडियो हमने देखा था, हमने ansible के लिए सेटअप किया था, नई मशीन कैसे क्रिएट करते हैं वो हमने देखा था। तो इस वीडियो में हम नई inventory कैसे क्रिएट करेंगे और playbook कैसे क्रिएट करेंगे, playbook कैसे रन करेंगे वो हम यहाँ देखने वाले हैं। सबसे पहले हम तीनों मशीन का SSH ले लेते हैं। तो तीन मशीन है हमारे पास, control node जिसमें ansible है और manage node one, manage node two, ठीक है, जिसमें दोनों में पाइथन है। तो पाइथन तीनों है वैसे। तो मेन हमारा जो है वो है ansible नोड। इस नोड से हम इसमें हम बनाएंगे playbook और inventory, और इसमें हम दोनों मशीन का जो पाथ हो, दोनों मशीन का जो आईपीज होंगे वो हम यहाँ पर रखेंगे होस्ट फाइल में, यानी कि inventory में, ठीक है, जो होस्ट वगैरह होंगे तो वो हम यहाँ रखेंगे। और अब हम पहले मशीन को मैं SSH कर लेता हूँ, तीनों को एक एक मशीन को ओपन करता हूँ और अपने जो उबंटू का मेरा टर्मिनल है उसमें मैं SSH कर लेता हूँ। इनकी आईपी को मैं नोट कर लेता हूँ, ठीक है, एक एक मशीन को स्टार्ट करता हूँ और मशीन को मैं आईपी देख लेता हूँ उसका और SSH कर लेता हूँ। तो वो तरीका आप देखिएगा, लास्ट वीडियो हमने देखा था मशीन कैसे क्रिएट की थी, तो ज़रूर देखिएगा उस वीडियो को कि जो अल्पाइन में लाइट वेट अल्पाइन मशीन है वो हमने कैसे क्रिएट की थी दोस्तों। तो इस तरह से मैं अपने एट जी बी का जो मेरे पास है इसमें लैपटॉप, तो एट जी बी रैम है मेरे पास, तो वहाँ से मैं तीन मशीन यहाँ पर कैसे चला पा रहा हूँ, तो वो इस इसी वजह से चल पा रही है, ठीक है। तो तीन लाइट वेट मशीन ले सकते हैं, सिर्फ ansible इंस्टॉल करना होगा और पाइथन बस, ठीक है। तो यहाँ पर हम तीनों का जब SSH ले लेंगे तो हम देखेंगे कि दोस्तों किस तरह से हम अपनी एक playbook हम बनाएंगे और playbook को रन कराएंगे। और playbook को ज़रूरत होगी inventory फाइल की। तो inventory फाइल में जो ये जो मेरे पास दो मशीन है मैनेज नोड वाली, उसमें उसका आईपीज लिखे होंगे, ठीक है ना, कॉन्फ़िगर्ड होंगे। और अगर आप इसी तरह से अगर थाउजेंड ही मशीन हो ना तो वो इसी तरह से काम होगा, ठीक है। तो control node में हमारे पास एक inventory फाइल होगी जिसमें सारी मशीन्स के जो आईपीज होंगे वहाँ पर कॉन्फ़िगर्ड होंगे, मतलब लिखे होंगे वहाँ पर, ठीक है। और फिर हम अपने control node से जैसे ही playbook को हम रन कराएंगे तो क्या होगा कि जो भी आपने उसमें इंस्ट्रक्शन दी होंगी वो हर मशीन पर वो कॉन्फ़िगरेशन करेगा जाकर। तो अभी हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम SSH कैसे करते हैं फिर से देख लीजिएगा। SSH लिखेंगे, उसके बाद रूट एट द रेट और उस मशीन का जो आईपी एड्रेस है वो यहाँ पर देंगे, ठीक है। इस तरह से हम SSH कर लेंगे। पासवर्ड पूछेगा तो पासवर्ड आप दे देंगे, ठीक है। यहाँ मैंने पासवर्ड दे दिया, तो ये मैं कनेक्ट हो चुका हूँ अपने control node से। तो जो मशीन है मेरे पास पहली control node, मैं वहाँ से कनेक्ट हो चुका हूँ। इसी तरह से हम मैनेज नोड वाली मशीन आईपी चेक कर लेंगे। कमांड सिंपल है, आईपी कॉन्फ़िग लिख दीजिए, ठीक है, या फिर आईपी, देखिए मैं एक एक स्टेप आपको दिखा रहा हूँ। मैं अब नेक्स्ट स्टार्ट कर लेता हूँ मशीन। मेरा मकसद यह है दिखाने का दोस्तों कि आपको एक एक चीज़ क्लियर हो जाए। आपने अधिकतर वीडियो देखे होंगे, यहाँ पर सेटअप तो बिल्कुल इस तरह से नहीं दिखाई जा रहा है बेसिक, और अगर आप बिगिनर्स हैं तो बिगिनर्स के लिए तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो, हो, हो सकती है, ये समझ में नहीं आता है डिटेल, ठीक है। डायरेक्ट वहाँ पर ये दिखाया जा रहा है कि बस आपको प्ले बुक inventory बनानी है, वो कॉन्फ़िगरेशन है, बस सिंपल, लेकिन मशीन कैसे क्रिएट करेंगे आप? तो मैंने एक लाइट वेट मशीन क्रिएट करके आपको दिखाई है, लास्ट वीडियो जरूर देखें, लिंक भी दे, दे दूंगा मैं अगर टाइम मिला तो। तो मैं यहाँ पर जाता हूँ और यहाँ आईपी इसका चेक कर लेता हूँ, तो ये दूसरी मशीन भी कनेक्ट हो जाएगी। इस वीडियो को जरूर देखें दोस्तों लास्ट तक, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आप प्लेबुक बनाना सीखेंगे और inventory बनाना सीखेंगे और कैसे कमांड चलाएंगे वो भी हम इसी वीडियो में सीख लेंगे, और किस तरह से हम कंट्रोल नोड से जो हमारा ansible सर्वर होगा वहाँ से हम एक प्लेबुक की हेल्प से हम, अच्छा, मेरे पास तो दो नोड है, बाकी मशीन है, तो किस तरह से हम उन पर कोई फाइल हम, ठीक है, तो पहले हम कनेक्शन देख लेते हैं, वो तो नेक्स्ट वीडियो हम देखेंगे। तो इस वीडियो में हम देख लेते हैं किस तरह से हमने ये जो मशीन बनी हुई थी उनको हमने सबसे पहले क्या किया, एसएसएच किया। उसके बाद हम देखेंगे कि हम, हम जो उनके बाकी मशीन के आईपीज हैं क्या वो मैं कनेक्ट कर पा रहा हूँ, क्या मैं ठीक से एसएसएच कर पा रहा हूँ, वो चीज़ हमें देखनी है। तो लास्ट वीडियो में अल्पाइन को जरूर, अल्पाइन लिनक्स कैसे हमने इंस्टॉल किया था, उसमें दो तीन कॉन्फ़िगरेशन हमने कैसे सेट की थी वो जरूर देखिएगा। इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, हम अपने कंट्रोल नोड से कनेक्ट करने वाले हैं बाकी की दो मशीन, तो वो कैसे होगी, कैसे मैसेज वहाँ पर शुरू होगा, वो हम देखने वाले हैं दोस्तों। तो ये हमारे पास अब, ठीक है, तो ये हमारी मशीन बन चुकी है, मतलब मशीन हमारी तैयार। ये देखिएगा हमने एसएसएच कर लिया, तो ये तरीका है। तो अब देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या हो रहा है, मैं तो अपने वन टू जो वन टू है, ठीक है, वन टू ले रहा हूँ मैं, टर्मिनल वहाँ यूज कर रहा हूँ तो एसएस ले रहा हूँ, लेकिन आपके पास ऑप्शन है जो मैं आगे आने वाले वीडियोस में ये भी जरूर बताऊंगा। मेरे पास एक पुट्टी की है, तो पुट्टी की में भी आप कर सकते हैं, तो मैं भी दिखाऊंगा उसको। अगर आपके पास पुट्टी की है तो आप उससे भी कर सकते हैं। पुट्टी की को ओपन कीजिएगा और उसमें एसएसएच कर सकते हैं। तो मुझे तीन बार पुट्टी की को ओपन करना होगा और तीन मशीन के लिए तीन,
हाँ ऐसे थोड़ा
तीन जगह मुझे एसएसएच करना होगा।
फिर इसको कैसे चेक करेगा।
ठीक है, तो यहाँ उबंटू का मैं फ़ायदा इसलिए उठा रहा हूँ, उबंटू का, ठीक है, उबंटू का। तो यहाँ पर देखिएगा, मैं यहाँ चेक कर लेता हूँ क्या मेरे कंट्रोल नोड में ansible है, बिल्कुल है। पाइथन थ्री, पाइथन है, बिल्कुल है पाइथन थ्री, ठीक है ना। मैनेज नोड में भी चेक कर लेते हैं और दोनों। तो ये सबसे पहला ये आपको चेक करना होगा, पता चल रहा है कि हमारा पाइथन ही नहीं है, क्योंकि पाइथन की स्क्रिप्ट यूज कर रहा है वो, ठीक है, पाइथन की स्क्रिप्ट यहाँ पर यूज होगी। मैं यहाँ पर बना लेता हूँ एम के डी आर एक डायरेक्टरी जिसका नाम होगा ansible. लीजिए मैंने तैयार कर लिए, मैं उसके अंदर चला जाता हूँ। चलिए सी डी मैंने ansible किया। अब यहाँ पर मैं एक फाइल बनाऊंगा जिसका नाम होगा प्ले बुक डॉट यामल। तो ये प्ले बुक डॉट यामल में सिंपल मीनिंगफुल नेम रख रहा हूँ इसमें, जैसे प्ले बुक बनाते हैं, ठीक है, और उसमें टास्क लिखेंगे। एक फाइल में बनाना चाहूँगा inventory, जिसमें जो होस्ट मशीन है आपकी, जो होस्ट है उनके यहाँ पर I Ps लिखे होंगे। तो मैं इसका नाम अभी फ़िलहाल के लिए देता हूँ माई inventory, ठीक है। तो मैंने इसका नाम दे दिया माई inventory, बिल्कुल ठीक किया। अब मैं यहाँ पर आईपी कॉन्फ़िगरेशन में दोनों के आईपी कॉन्फ़िगरेशन देख लेता हूँ, क्योंकि अभी जरूरत पड़ेगी मुझे। इनकी दोनों की आईपी को मैं कॉपी करता हूँ और मैं खोलता हूँ माई inventory, और यहाँ पर मैं एक यहाँ पर डिफाइन कर लेता हूँ डैब। इस तरह से होगा दोस्तों। देखिए मान लीजिए मैं एक ये मान के चलिए मैं यहाँ पर डैब के लिए अलग आईपीज लिखूंगा मशीन के, ठीक है। इस तरह से अलग अलग ग्रुप भी बना सकता हूँ और ग्रुप के अकॉर्डिंग मैं उसमें जो भी कॉन्फ़िगरेशन करना हो कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर एक मैंने ऊपर वेब ले लिया है, ठीक है, वेब करके डिफाइन कर लिया है और वहाँ पर समझ लीजिए एक ग्रुप बना रहा हूँ मैं, और यहाँ पर मेरे पास दो मशीन है फिलहाल तो, तो मैं दोनों मशीन का आईपी लिख लिया मैंने, ठीक है। तो मैं यहाँ पर अब लिख लेता हूँ, अब मैं बना लेता हूँ प्ले बुक। तो प्ले बुक में कैसे बनाएंगे, पहले थ्री डॉट डैश डैश लगाएंगे, उसके बाद नीचे नेक्स्ट लाइन में डैश लगाकर नेम लिखेंगे। तो मान लीजिए मैंने नेम इसका प्ले बुक वन दे दिया और होस्ट लिखूंगा, तो होस्ट में क्या आएगा, वही आएगा जो दोस्तों inventory में आपने डिफाइन किया वेब, बिल्कुल ठीक। कैट कर लेते हैं, फिर से दिखाता हूँ। आपने माई inventory में क्या लिखा था, आईपी एड्रेस दिया था एक मशीन का। तो वेब को मैं शॉर्टकट में वेब यूज करूंगा होस्ट को। तो जो होस्ट फाइल है आपकी, होस्ट फाइल भी कह सकते हैं क्योंकि इसमें, ठीक है, मशीन के आईपी दे रहे हैं आप जो होस्ट मशीन से। अब मैं यहाँ पर चलाता हूँ ansible playbook command, दिखेगा ansible हाइफन playbook, ये कमांड है, और यहाँ पर प्लेबुक नाम आएगा जो आपने प्लेबुक बनाई है डॉट वाई एम एल, ठीक है, या फिर ये लास्ट में आएगा, ठीक है। और उसके बाद जो inventory आएगा उसके आगे आप माइन हाइफन आई लगाएंगे। अब सिंपल देखिए मैंने ये आपको बता दिया। अब मैं शुरू करता हूँ, देखिए ansible playbook, उसके बाद my playbook dot yaml file, जिसमें आपने प्लेबुक में कमांड्स आपने लिखे हैं, ठीक है, यामल फाइल में। फिर डैश आई और मैंने एंटर किया, इन्वेंट मैंने inventory लिखा। अब देखिए यहाँ पर ये कह रहा है yes are you sure you want to continue connecting.
यहाँ पर एक मिस्टेक है जो अभी हमने एक कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट नहीं की है, तो ओ नो, ये दिखा रहा है अनरीचेबल, ठीक है, अनरीचेबल। तो यहाँ पर जीरो दिखा रहा है सब, ठीक है, ओके भी जीरो है, यानी कोई कनेक्शन नहीं है, चेंज जीरो है। तो हमने एक गलत गलती की थी, हमने अभी यहाँ पर एसएसएच की जनरेट नहीं की। ध्यान है दोस्तों, कंट्रोल नोड में हमें S S S, S S, S S H की जनरेट करनी है, ठीक है। तो ये हमारे पास देखिए जनरेशन जनरेटिंग हो रहा है, दो की बनेगी, एक प्राइवेट बनेगी और एक बनेगी पब्लिक। पब्लिक की को हम शेयर करेंगे बाकी मशीन के साथ, चाहे वो दो हो चाहे दस या हज़ार हो। तो यहाँ पर देखिएगा मैंने अब क्या करना है, मेरे पास ये कंप्लीट हो गया है एस एस की, एस एस एच की। तो मैं देखिए यहाँ पर इस तरह की की आपकी शो हो रही है। तो अब मैं इस की को कॉपी करने जा रहा हूँ, एस एस एच की copy id और माइनस हाइफन ये जहाँ ये की रखी हुई मेरे उसका एड्रेस दूंगा मैं, और जहाँ पर मैंने इसको ट्रांसफर करना है, कॉपी करके ले जाना है इस आईपी पर, इस मशीन पर, तो मैं इसका आईपी दे दूंगा रूट एट द रेट उसको, ठीक है, मैं एंटर करूंगा। तो ये जो हमारे देखिए मैसेज आ रहा है इस तरह से कॉपी हो गई है वहाँ पर। तो जो कॉपी हो गई है तो उस मशीन पर ही हमारी जो देखिए ये कह रहा है, देखिए number of keys added one, one add की हो गई है। तो मैं शो करता हूँ आपको, देखो यहाँ पर दिखा देता हूँ ऑथेंटिक ऑथराइज्ड कीज नाम से यहाँ पर सेव हो गई है वो। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे इसको कैट करेंगे तो मैं की को कैट करके दिखा देता हूँ आपको। तो देखिए इस तरह से आप देखेंगे लास्ट में कंट्रोल नोड यहाँ पर करके लिखा हुआ है, root at the control node, ठीक है। इसी तरह से ये यहाँ पर एक कंप्लीट हो गया। तो ये का टास्क, ये काम हमारा कंप्लीट हो गया। अब ये कनेक्शन हमारा बन गया, ठीक है। अब इसके साथ कनेक्शन बन गया। मैंने आपको यहाँ भी दिखा दिया कि जो हमारी ओरिजिनल की थी कंट्रोल प्लेन है वो भी यही थी, ठीक है। ये कंप्लीट हो गया। अब हम फिर से कमांड चलाएंगे भाई, ठीक है, ansible playbook और उस प्लेबुक का नाम, फिर हाइफन आई, उसके बाद inventory जिसमें होस्ट हमने एड्रेस दी, बिल्कुल ठीक, यह ओके चला। ये देखिए ओके आईपी दिखाया और ओके वन दिखाया, यानी कि वो कनेक्शन हमारा मिल गया है उसको, ठीक है, उसको वो कनेक्ट हो गया हमारे जो एक आई मशीन है उसके साथ कनेक्शन हमारा बन गया है, तो इसलिए उसने वन दिखाया। तो इस तरह से दोस्तों अब हम क्या करते हैं, दूसरी मशीन का भी आईपी लेता हूँ मैं और inventory वहाँ पर मैं कर लेता हूँ इसको कॉपी पेस्ट। अब चाहे यहाँ पर वन थाउजेंड वन लाख जितनी मशीन हो दोस्तों, सबका आईपी आप यहाँ डाल सकते हैं और सभी को एक साथ कनेक्ट कर सकते हैं, सभी को एक साथ वहाँ पर यूजर क्रिएट कर सकते हैं और फाइल जो भी क्रिएट करना चाहे वो कर सकते हैं। सेम प्रोसेस रहेगा। सबसे पहले मैं एस एस की को वहाँ कॉपी कर लेता हूँ उसी आईपी पर। तो देखिए ये तरीका है, बिल्कुल वही सेम होगा, ठीक है ना। उसकी रूट एट द रेट करके हम वही लेंगे। उसके बाद मैं देखो चला के देख रहा हूँ, अभी भी नहीं चल रहा है। क्यों नहीं चल रहा है? क्योंकि अभी हमने कॉपी नहीं किया आईपी को, शायद अभी एक ही चल पा रहा है। देखिए एक आप एक, एक चल पा रहा है और एक नहीं चल रहा है, तो एक कनेक्शन नहीं बन रहा है और एक बन चुका है। तो पहले वाला तो बन रहा है, दूसरा नहीं बन रहा है। तो अभी हमने क्या नहीं किया है, अभी हमने कॉपी नहीं किया है, ठीक है। अब हम कॉपी कर लेते हैं, तो फिर से कॉपी कर लेते हैं। I hope दोस्तों आपको ये बेसिक बिल्कुल समझ में आ रहा होगा। मैं स्पेशली बिगनर्स के लिए वीडियो बनाता हूँ। अगर ये तीन चार दोस्तों यही होता है, बस तीन चार आपको तीन चार वीडियो होते हैं वही बेसिक के होते हैं, वही समझ में आया तो बाकी सब अपने आप हो जाता है, ठीक है, खुद ही कर लेता है बंदा पढ़ के। तो अब यहाँ पर यहाँ मैं फिर से कॉपी कर लेता हूँ। आपके मैं करता हूँ दूसरे वाली मशीन का आईपी देकर, ठीक है। ये मैंने ओके किया, ओके किया। आप देखिए यहाँ भी मैसेज आएगा, देखिए ये वन की एडेड वन। मैंने अगर वहाँ चेक करके मैं फिर आपको दिखा देता हूँ, बिल्कुल वही देखिए की होगी वही, चेक करके देख चेक करके देख लीजिए आप यहाँ पर। तो ये था दोस्तों हमने होस्ट मशीन को कैसे कनेक्ट किया अपने कंट्रोल यानी कंट्रोलर नोड को हमने कैसे कनेक्ट किया अपनी जो मैनेज्ड मशीन थी वो हमने इस वीडियो में देखा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो इतना बेसिक आपका क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट टाइम से अब इसी की हेल्प से अब वहाँ पर डायरेक्टली क्रिएट करेंगे सभी मशीन। अब दोस्तों ये तो मैंने दो मशीन के लिए बनाया, अब आप चाहें तो वन थाउजेंड मशीन के लाखों।